मोहम्मद आसिफ साहब आए हैं। हाँ जी, आसिफ साहब।
जी हारिस भाई आवाज आ रही
बिल्कुल सही आ रही। क्या कहना चाहेंगे सर आप?
जी मैं अ, ये लास्ट संडे को गया था एकेडमी जो झेलम अ, अली भाई की मैंने उनसे बात की थी कि इस तरह जो है ना हमारे मुजाहिद खराब कर रहे हैं ये दो बंदे हारिस सुल्तान और गालिब कमाल।
अच्छा। अच्छा।
तो कहते हैं मेरी हारिस से तो ऑलरेडी फोन पे बात हो चुकी है तो मैंने वही कंफर्म करना था आपकी फोन पे आ- अली भाई से बात हुई है?
अच्छा। उन मैं चलें अब उन्होंने अगर बता दिया तो ठीक है, उन्होंने बता दिया। हाँ, मेरी हुई है उनसे।
तो कह रहे थे कि ये खराब हो गया वो लड़का ये नहीं ठीक हो सकता।
<laughs> हाँ, मेरी हुई है उनसे बात और हाँ।
नहीं, आर यू श्योर आसिफ भाई कि उन्होंने ये बात कॉन्फिडेंस में नहीं की थी आपसे? वैसे अगर करनी होती तो शायद वो इस तरह ओपनली ना कहते, बट स्टिल।
हाँ, नहीं वो हाँ।
नहीं ओपनली नहीं थी मैं और वो साइड पे बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि मेरी यार उससे बात हुई है हारिस सुल्तान जो ऑस्ट्रेलिया होता है ना।
यार हाँ, मैंने ऐसे ही कह दिया मैंने ऐसे ही कह दिया हाँ, वैसे अ, उनका हो सकता है उनका ना मकसद होता है लोगों को बताना।
मैंने कहा हाँ जी। अच्छा अच्छा।
यानी कोई मैंने ऐसी बात नहीं की वाक़ई कि अ, मुझे बड़ा अफ़सोस हो रहा था कि कहीं मैंने कोई ऐसी बात कर दी अ, क्योंकि मैं अगर किसी से प्राइवेटली बात की हो तो मैं पब्लिकली नहीं करता। तो इंजीनियर साहब ने यहाँ पे अपेरेंटली खुद कहा है कि अ, इनकी मेरे से बात हुई है। तो देखते हैं, मैंने नहीं ये वीडियो देखी कभी।
फॉरवर्ड करनी है, आप खुद पढ़ें।
सर जो अभी इस टाइम पाकिस्तान में सबसे दो बड़े मुल्हिद हैं, मुझे पता आपका एक वो है कि जब तक वो उनसे बात नहीं करेंगे आपकी बात नहीं होगी। तो मेरी रिसेंटली उनसे बात हुई थी, एक जो है ऑस्ट्रेलिया में ही होते हैं पाकिस्तान हाँ हारिस सुल्तान।
हारिस हारिस सुल्तान हारिस सुल्तान से यार मेरे फोन पे भी है राब्ता, कभी कर लेता है इधर फोन, तो कोई फायदा नहीं उसे बात करने का, बियॉन्ड रिपेयर है।
तो कोई फायदा नहीं,
नहीं, कोई फायदा नहीं।
और निकल गया।
क्योंकि बहुत लोग चेंज हो रहे हैं।
चलो उन्होंने कह दिया खुद। <laughs> अच्छा, मुझे नहीं था पता इसका कि उन्होंने खुद पब्लिकली। तो इंजीनियर साहब ये मैंने बात नहीं की, आपने बात की है, ओके। मैं तो डर के मारे कभी किसी का नाम नहीं लेता, मैं और भी बड़े लोगों से मेरी बात होती है प्राइवेटली, तो मैं कभी किसी का नाम नहीं लेता क्योंकि ज़ाहिर बात अगर वो जी इसी तरह किसी ने मुफ्ती यासिर वाजिदी का भी नाम ले लिया था, तो वाजिदी साहब ने भी खुद बताया था लोगों को कि, किसी अपनी स्ट्रीम में कि उनकी मेरे से बात हुई है, तो फिर मैंने कहा था कि मेरी उनसे प्राइवेटली बात हुई है। तो इस तरह और भी लोग हैं जिनकी मेरी बड़े लोगों से बात हो चुकी भी है, पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस वगैरह भी हैं, बड़े-बड़े जर्नलिस्ट भी हैं। तो मैं उनका नाम किसी का नहीं लेता क्योंकि मेरा ख्याल से अ, ये प्रेरोगेटिव उनके पास होना चाहिए कि वो ये फैसला करें, वो ये बताएं कि उनका उनकी मेरे से कभी बात हुई है कि नहीं। क्योंकि मोस्टली लोग जो होते हैं Anyway I think we have said enough.
<laughs> लेकिन ये कि अ, मेरा मकसद ये था कि मुझे यही था कि आपसे बात तो हो लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो डिबेट करेंगे अ, कभी। वो अभी वैसे अपने उधर ही बहुत टेंशन में।
वो अभी अपने मामलात ही सुधार ले मेरे ख्याल अब डिबेट उन्होंने क्या
नहीं, वो हमारे साथ डिबेट नहीं करेंगे, वो क्यों करेंगे? वो, वो ए, एक उनकी वीडियो थी बल्कि मैंने शेयर करनी थी।
नहीं एक तो आप अगर दोबारा मुलाकात हो ना तो पैगाम ज़रूर मतलब हम जैसों का भी दीजिएगा बहुत हम मद्दा हैं और इस वजह से मद्दा हैं क्योंकि मौलवी की पावर उन्होंने चैलेंज की है उस मुल्क में कि वो जो नॉलेज अपने तक रखा हुआ था ना मौलवी ने और उसकी बेस पे वो चौधराहट कर रहा था कि मौलवी के पास और है क्या कि नॉलेज बस अपने तक रखना है आगे ट्रांसफर प्रॉपर नहीं करना और अवाम को कहना है कि नहीं दीन मैं तुम्हें बताऊं।
जी
वो चीज़ उन्होंने उनसे छीनी है ना और उनके जो चंदे बंद हुए हैं असल तकलीफ उस चीज़ की है ये मौलवियों को ये गुस्ताखी शुस्ताखी बहाने हैं असल उस चीज़ की तकलीफ है उनको। तो हम तो मैं तो उनका पूरी तरह से परस्तार और सपोर्टर हूँ और I hope वो सेफ रहें और उनके सपोर्टर्स भी सेफ रहें।
बिल्कुल और ये कि मैंने कहीं ना कहीं महसूस किया है कि वो इतना नापसंद भी नहीं करते जो ये सेक्युलर और एथियस्ट है ना।
वो रैशनल है ना वो कुछ हद तक कुछ हद तक वो कुरान और
मैंने जहां तक उनकी बातचीत
नहीं नहीं ऐसे ऐसे ना करें।
हदीस से पहले पहले तक रैशनल रहते हैं।
वो नहीं, वो इसलिए नहीं करते, वो इसलिए नहीं नापसंद करते क्योंकि हम लोग, हमने बड़ी दफा ये बात की हुई है, उन्होंने खुद भी ये कहा हुआ, बड़ा पब्लिकली उन्होंने ये बात कही हुई है कि उन्हें एथियस्टों से तो खतरा नहीं है ना, उन्हें सेकुलरों से तो खतरा नहीं है ना। ये लोग तो जो उनके सर तन से जुदा की और इस तरह की उनके ऊपर जो कत्ल की धमकियां और फतवे लगाते हैं, वो तो यही लोग हैं, सो कॉल्ड मोमिनीन्स। तो हमें उन्हें हमसे तो कोई खतरा नहीं है ना। तो ये इसलिए आ, उनको हम जैसे लोग बुरे नहीं लगेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लोग तो अच्छे बुरे होते ही हैं <clears throat> individually, और और वही अच्छे बुरे लोगों को भी अच्छे से बुरा और बुरे से अच्छा होते हुए टाइम नहीं लगता। तो हमारा तो हम तो नजरियात से लड़ते हैं, नजरियात की बात करते हैं। इंजीनियर भाई जितने अच्छे हों, लेकिन जिस नजरिए की वो बात करते हैं उस नजरिए के अंदर टोटलिटेरियनिज्म है, उसके अंदर कलेक्टिव कलेक्टिविज्म है, उसके अंदर बड़े ग्रेटर गुड के लिए छोटे बंदे को भट्टे में डाला जा सकता, not necessarily he himself. और आज से जितने पहले भी मुकल्लिद आए हैं और या जितने मजे पॉपुलराइजर आए हैं इस्लाम के, उनकी नीयत तो हो सकता है अच्छी हो, और हर काम की मोस्टली लोग जो होते हैं उनकी नीयत अच्छी ही होती है, in their mind they think कि वो ठीक काम कर रहे होते हैं। और स्टालिन भी समझ रहा था वो बड़ा बहुत बड़ा काम कर रहा, और उसने स्टालिन जब आया था तो रशियंस के हाथ में दातरी थी, और जब गया था तो उनके हाथ में एटम बम था। इस तरह के लोग रोमांटिसाइज बातें करते हैं। मेरा मतलब ये है कि हर बंदा जो आता है अपने वक्त में वो आता है इसी सोच के साथ कि मैं कोई बड़ा काम करूंगा, अच्छा काम करूंगा, मेरा जो नजरिया है वो बड़ा जबरदस्त है। तो आप इस्लाम का जिस भी सोसाइटी में आप इस्लाम की बिगिनिंग देखते हैं और फिर उसकी प्रोग्रेशन देखते हैं, it डिटीरियोरेट्स, it डिटीरियोरेट्स। आपकी सेल्फ, आपकी पर्सनल फ्रीडम्स जाती हैं, इंडिविजुअलिज्म जाता है आपका, आपके मुआशरे में बर्बरियत और सख्ती आती है। आप शुरू पाकिस्तान को देख लें, वो जी कायदे आज़म समझते थे, उनका जो मालाबार में जो घर था वो समझते थे वहां पे आया करूंगा मैं, वो इंडिया पाकिस्तान ऐसा होगा जैसे अमेरिका कनाडा, देख लें क्या बन गया। और उस वक्त के लोग आपकी सड़कों पे किस तरह के लोग, लिबरल लोग भी फिरते थे, अंग्रेज आते थे, गोरे आते फिरते थे साठ पैंसठ की दहाई तक। प्रोग्रेसिवली डिक्लाइन हुआ आपकी सोसाइटी का। आप अफगानिस्तान को देख लें, आप ईरान को देख लें, unless you hit the bottom pit आप उससे नहीं उठते। और पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली नीचे की तरफ जा रहा है। मैं अभी सोच रहा था एक रिसर्च करके अच्छी पूरी स्क्रिप्टेड वीडियो बनाऊं सऊदी अरब के ऊपर कि किस तरह जो अरब में भी जो मुल्क आगे जा रहे हैं इस वक्त, जो सबसे ब्राइट फ्यूचर अगर है ना किसी का, इग्नोरिंग the fact के वहां पे बादशाहत है, लेकिन उसके अंदर, और मोहम्मद बिन सलमान काफी यंग है तो he would stay a king for a very long time, but who knows, you know, कोई किसी किस्म का कोई रिफॉर्म आ जाए, you know, कि मोनार्क की एक सेरेमोनियल पोजीशन बन जाए। लेकिन वो लोग जो है वो वही मुल्क आगे जाते हुए नजर आ रहे हैं जो इस्लाम को बैक बर्नर पर डाल रहे हैं, और जो जितने मुल्क इस्लाम को वापस ला रहे हैं, इवन इंक्लूडिंग तुर्की, उनके हालात खराब होते जा रहे हैं। तो इसलिए इंजीनियर साहब की नीयत तो अच्छी होगी, लेकिन उसका एंड रिजल्ट किसी भी सोसाइटी के जिसके अंदर मजहब आता है वो उसका एंड रिजल्ट सही नहीं होता। लेकिन मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ इंजीनियर साहब का एथियस्टों के बारे में क्या ख्याल था। इंजीनियर साहब की एक बड़ी मजे की बात मुझे सुनाई थी, उनका ये इंटरव्यू हुआ था। वो कहते हैं मौलवियों का रोना रो रहे थे, ये अफजल कादरी ने उनके ऊपर अभी कराया था, जो उनके ऊपर है कि इन्होंने रसूल अल्लाह को छोकरे का वर्ड यूज कर दिया।
इनाम।
हम काफरों के रेफरेंस से बयान कर रहे होते हैं कि वो ये बकवास कर रहे थे, हम तो जवाब देने वाले एंड पे बैठे होते हैं। यही वजह है कि बाज़ औक़ात एथियस्ट के जो बड़े गलीज किस्म के क्वेश्चंस है ना, वो मैं एड्रेस ही नहीं करता डरते हुए, क्योंकि जब मैं उस बात को रिपीट करूंगा ना, ये मेरे खाते में डाल के उसको कर देंगे।
<laughs> ये वो, वो इंजीनियर भाई मेरा ख्याल से वो कहते हैं इस वजह से भी एथियस्ट के मुंह नहीं लगना, वो यार ते बाप बैल मुझे मार वाला हिसाब है कि एक गुस्ताखी के, कि हमको ऐसी वैसी, हम, हम क्या करें, हम बड़ा फिल्टर लगा के बात करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर बातें ही ऐसी लिखी हुई हैं।
गुस्ताखी हो जाएगी।
हजरत आयशा की वो नहाने वाली जो बात है
सेकेंडली वो आपको याद होगा ना इंजीनियर साहब ने जो कहा था, देखें इंजीनियर साहब आखिर एक किसी हद तक रैशनल आदमी है, तो वो उन्होंने कहा था ना कि 11000 वोल्ट को हाथ लगाने जा रहे हो, तो उनके लिए 11000 वोल्ट भी होते हैं सवालात, इनको वैसे भी एड्रेस करना मेरे ख्याल से।
वो उनके लिए भी आया, वो उनके लिए भी है, इंजीनियर साहब के लिए भी। इंजीनियर साहब साइंस मुझे एक और ठहरे मैंने पता नहीं वो लिंक मेरे पास है या नहीं।
मतलब I am sure अंदर से हिल जाते होंगे एक दफ़ा ये चीज़ें पढ़ के।
एक और एक और वीडियो मेरे नज़र से गुजरी जिसमें वो बाबों का मज़ाक उड़ा रहे हैं मिरेकल्स के हवाले से। लेकिन उसके अंदर ही बड़ी अजीब बात की, बल्कि मैं आपको वीडियो बल्कि थोड़ी लंबी है, चला चला ही देते हैं, इंजीनियर स्पेशल ही हो जाए फिर। ये सुने।
ਸੁਣਾਵਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਠਾ ਕਰ ਕਰ ਮਾਰਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਡਰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਬੇ ਗੌਸ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਈਆਂ।
गौस
ਆਪ ਦਾ ਇੱਕ ਮੁਰੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਫੌਤ। ਹੁਣ सुनो, फरमाते एक बंदा फौत हो गया तो उसकी कब्र में जब फरिश्ते उसको अजाब देने लगे ना गुर से, तो बाबा और चले गए कब्र। और मिर्जा जेल भी बोलेगा वो गौस पाक कहाँ से चले गए? ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਭੌਂਕ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਭੌਂਕ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ कि कैसे ये कब्र से निकले गए, निकले गए। ਬਾਬੇ ਹੋਰੀਂ फरमाते भाई वो
तो भाई क्वेश्चन लॉजिकल है ना?
मुरीद था मेरा गौस पाक, तो मैंने अपने रब से कहा परवरदिगारा निस्बत मेरी है, ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਜ਼ਫ ਕਰ ਰਿਹਾ। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्ते ਹਟ ਜਾਓ ਪਿੱਛੇ, ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਏ।
ओह!
वाह।
ओए ओए हट जाओ, ओए सारे प्रोग्राम कैंसिल कर दो जी। और गौस पाक बाबा अब्दुल कादिर जिलानी ਵਿਚ ਪੈ ਗਿਆ। अच्छा छोड़ दो छोड़ दो, मरने का प्लान कैंसिल। <laughs> यार तो ये ये सेकेंडरी बात है। अच्छा
हम अक्सर सुनते हैं कि अल्लाह ताला ने सारी कायनात रसूलुल्लाह के लिए बनाई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन सूरतुल जासिया में अल्लाह ने फरमाया कि
ये नहीं, एक अगला पॉइंट है।
और हदीस भी वो जिसके ऊपर मुहद्दिसीन का कलाम वो बयान कर रहे हैं। किस्सा आदम और इबलीस कुरान में सात मकामात के ऊपर आया है। सूरतुल बकरा में आया, सूरतुल अराफ में बड़ी तफसील के साथ, सूरतुल हिजर के अंदर आया, सूरह बनी इसराइल में आया, सूरतुल काफ के अंदर आया, सूरह ताहा के अंदर आया, सूरह साद के अंदर आया। सातों जगह ये चीज स्किप हो गई है कि ये कायनात किस लिए बनी है और आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कैसे कबूल हुई है।
ये भी नहीं, ठहर जरा, अगला पॉइंट है।
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह है जिसने आसमान और जमीन को छह दिनों में पैदा किया। अब ये छह दिन से मुराद क्या है? ये लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम है जो अल्लाह की कुदरत का ज़हूर हुआ, वो अल्लाह की मर्जी है। बैक्टीरियाज और वायरसेस सेकंड्स बल्कि मिली सेकंड्स में डिवाइड हो जाते हैं और आम की गुठली से आम का दरख्त बनने में आठ साल लग जाते हैं। खरगोश
ਤੇ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਨਾ, 6 दिन अल्लाह मियां ने ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, अल्लाह मियां ने ਕਿਤੇ ਦੱਸਿਆ किसे? अल्लाह मियां ने बताया 6 दिन से मुराद यहां से बड़ा लंबा अरसा क्या? अल्लाह मियां को लंबा अरसा कहना नहीं आता था कि उन्होंने 6 दिन कह दिए। यानी मैं आपको को 3 घंटों में मुझे मिलो, आप मुझे 3 घंटे में जाके वहां पे बैठ जाएं, आप कहें जी आए नहीं आप, मैं कहूँ मैं तो मरीख के 3 घंटों की बात कर रहा हूँ, मरीख के भी वैसे तकरीबन इतने, मैं वीनस के 3 घंटों की बात कर रहा था। ये क्या बात हुई भाई? ना इंजीनियर साहब ਐਡੀ ਛੇਤੀ ਨਾਲ नहीं आते, ਤੁਸੀਂ ਡੰਡੀ ਮਾਰ ਗਏ ਹੋ।
एक महीने के अंदर बच्चे दे देता है, मुर्गी के अंडे से बाईस दिन में चूजा निकलता है।
और हाथी का बच्चा बाईस महीने में पैदा होता है, इंसान का बच्चा नौ महीने में, ये अल्लाह की मर्ज़ी है। तो कायनात को अल्लाह ताला चाहे तो आने वाहिद में पैदा कर सकता है, ये अल्लाह की हिकमत है।
अल्लाह की मर्ज़ी हारिस भाई।
वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, रुको जरा, सब्र करो, वो तो ठीक है अल्लाह की मर्ज़ी से, लेकिन छह दिन से क्या मुराद है?
नहीं और ये बाकायदा सही मुस्लिम की हदीस 2789 में दिनों के नाम लिखे हुए हैं और उसका ऑर्डर भी गलत है और बल्कि आप ख खोल लें तो अच्छा है और उसमें अभी एक 2789 है जहाँ तक मुझे याद है, वो अब सही मुस्लिम।
छह दिन क्या है? हाँ? हाँ। बताएँ वो क्या मतलब क्या नंबर है सही मुस्लिम? अच्छा। हाँ यही है यही है। शायद मैं आपको हाँ, हदीस भी क्योंकि यहाँ पे डंडी मार गए क्योंकि इंजीनियर साहब सही बुखारी मुस्लिम के ऊपर सौदा नहीं करते।
हाँ।
ये है अबू हुरैरा से रवायत कि अल्लाह ज़बरदस्त जिसने मट्टी को बनाया हफ़्ते वाले दिन। <laughs> जरा चेक करें जरा कैसी साइंस लगी है यहाँ पे। अल्लाह ताला ने मट्टी को बनाया हफ़्ते वाले दिन, फिर पहाड़ बनाए इतवार वाले दिन, फिर दरख्त बनाए पीर वाले दिन, फिर बाकी की चीज़ें बना दी मंगल वाले दिन, और फिर रोशनी बनाई बुध वाले दिन। बंदा पूछे <laughs> रोशनी पहले ही बना देनी ਸੀ ਐਵੇਂ ਹਨੇਰੇ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ। <laughs> अच्छा and he caused the animals to spread on Thursday. Thursday को अल्लाह ने चरिंद परिंद लगा दिए एंड एडम हज़रत आदम को असर के वक्त जुमे वाले दिन पैदा किया।
अच्छा, इस पे एक तावील करते हैं बड़ी मज़ाहिया कुछ लोग कि ना ये एक्चुअली यहाँ भी जो मुराद है ना दिनों से पीरियड्स इसमें 2 मसले हैं। पहली बात तो ये है जो ऑब्वियस सा सवाल है कि अगर पीरियड्स ही मेंशन करने थे तो दिनों के नाम में लेने की क्या ज़रूरत थी? लेकिन सबसे इससे भी सेकंड बात है कि एक सही हदीस है जिसमें कि लिखा हुआ है कि हज़रत आदम पैदा भी जुम्मे के दिन हुए और फ़ौत भी जो है वो जुम्मे के दिन हुए, तो फ़ौत तो वो ज़ाहिर है वो अर्थ पे ही हुए थे ना।
समझाने के लिए।
इसका मतलब है अर्थ वाले 24 घंटे की ही बात हो रही है, जुम्मा जब बात हो रही है।
ओह यस।
क्योंकि तो इसलिए वो भी इनकी वो भी हदीस का नंबर मेरे पास नहीं है लेकिन वो वो बड़े आराम से इब्ने माजा की I think और सही हदीस है। तो इसलिए ये वो ये लॉजिक भी इनका फेल हो जाता है।
एक बारह मुनाफिकून वाली हदीस है ना उसको भी वो पूरा एक्सप्लेन नहीं करते कहते हैं। वो जो कोढ़ की बीमारी से फौत हुए थे कुछ सहाबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने पहले ही बता दिया था ये बारह मुनाफिक है। तो उस पर भी अ, अली भाई थोड़ा डिफेंसिव खेलते हैं। वो पता है हमें लेकिन क्योंकि अभी इतनी सी बातों पे उनके खिलाफ इतने लोग हो चुके हैं तो
हाँ, ये असल बात ये है कि अभी उन्होंने कुछ बाबों को ही चैलेंज किया है, तो अभी तो गौस पाक मैं तो हैरान हूँ उनके एक चेले चेला नहीं है उनका फॉलोअर।
गौस पाक गौसे पाक। अच्छा वो गालियाँ भी गंदी गंदी साथ दे रहा गौसे पाक क्या तेरी।
उस बेचारे ने क्या किया था? उस बेचारे ने ये किया था कि उसने एक चाय में ना बिस्किट डुबो के कहा था कि यार ये बिस्किट को मुझे वापस निकाल के दिखा दो, तुम कह रहे हो पूरी बारात निकाल ली, बेचारे ने ठीक बात की थी, लेकिन बात अब यहाँ तक पहुँच गई है।
नहीं ठीक नहीं असल में प्रॉब्लम है ना असल में प्रॉब्लम है इन सारे लोगों की इंक्लूडिंग एवरीवन। प्रॉब्लम ये है कि यही चैलेंज थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं और कहते हैं कि जरा अल्लाह मियाँ को कहो। एक मैं ड्रामा वो एक, एक बड़ा पुराना शो था वो बड़े मुझे आफ्ताब इकबाल बैठा हुआ।
कहता है वो ये शैतान तो शैतान ऐसे सीरियस होके कह रहा है कि शैतान बड़ी बुरी चीज है, लोगों को बहला देता है, खराब। फिर कहता है वो शैतान की तो कोई हिम्मत ही नहीं है, शैतान ये कप यहां से उठा के यहां नहीं रख सकता। और मामा अपने अल्लाह को कह दे कि यहां से उठा के यहां पे रख के दिखा दे हमें, कड़ाका पिछले चार सालों से कह रहा हूं मार के दिखा दे। तो उसी ये बाबों के ऊपर लॉजिक है ना इंजीनियर साहब, एक बाबा और, एक बाबा और बस। तो एनीवे, तो ये इंजीनियर साहब डंडी मार गए।
नहीं हारिस भाई ये ना कहें अभी अभी उनके बाबे ना छुड़वाएँ।
हाँ जी।
अभी जो है ना उन्होंने जो जहाँ हाथ डाल दिया ना मेरे ख़्याल से वो
नहीं, वो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, वो तो ठीक है, वो, वो लगे हुए वो अपने काम पे, लेकिन ले, नहीं, लेकिन मैं जो उनका ईमान है वो तो पक्का है ना, वो कोई ऐसा कोई ड्रामेबाजी तो नहीं ना कर रहे इंजीनियर साहब।
हाँ जी, बाकी
क्योंकि देखिए इससे में मेर, मेरा लॉजिक ये है हारिस भाई कि जब एक दफ़ा आप लॉजिक की सिम्त में चला देते हैं ना अवाम को, फिर नेचुरल नतीजा उसका आखिर जो है वो मेरी नज़र में तो यही है कि वो फिर अ, पूरे रिलिजन को भी लोग लॉजिकली ही देखेंगे। तो उन्होंने अगर एक रिवायत डाली है कि नॉलेज पकड़ा के अवाम के हाथ में डाल दिया है, तो हुँ।
हाँ तो वो तभी, वो, वो तभी, वो तभी जब हम पीछे से धक्का लगाएंगे थोड़ा सा और कि एक बाबा और टाइम क्या मैं तक जे कोई, कोई, कोई शेर बनाओ यार, कोई गिरते हुए बाबों को एक धक्का और दो, एक बाबा और, नहीं गिरते हुए <laughs> बनाओ इस तरह कोई।
नहीं, हम तो इनके ही नारे छापते हैं, वो ना स्टोइक भाई नहीं कहते होते ना।
हम तो इन्हीं के नारों के यार ना नहीं बा, बाबे ते शाही कोई नहीं की है, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, बाबे ते शाही कोई नहीं,
है ही कोई नहीं।
है ही कोई नहीं।
<laughs> सारे बाबे भी शाही कोई नहीं। अच्छा इसमें मेरा ख्याल एक और था जिसमें उन्होंने
लेकिन ये कि- जी अच्छा, मैंने असल में पब्लिकली तो नहीं थी ये बात करनी, मैंने फेसबुक पे आपसे राब्ता भी किया था, आप इतने एक्टिव नहीं है फेसबुक पे ना, मैं मैसेंजर पे मैंने आपको मैसेजेस किए हुए थे उनके उनसे मिलने के बाद।
आ, मैं बड़े और आते हैं मुझे मैसेज मैं नहीं करता।
हाँ, लेकिन मैं दूसरे नाम से।
चलें चलें, शुक्रिया बहुत।
अच्छा, लेकिन सर बस जाते जाते इतना बता दें कि ये जो आपने भी इतनी लाइफ अपनी वल्नरेबल कर ली है, इतने रिस्क, तो आप उसको वर्थ it समझते हैं? अल्लाह ना करे जैसे उनके स्टूडेंट का या दस ग्यारह लोग आप पे जमा हो जाते हैं इस तरह से, तो आपका क्या स्टांस होगा?
वो यहाँ पर नहीं होता है।
आ, जब लेकिन इन केस
और मोमिन, और मोमिन जो होता है ना, मोमिन, मोमिन जो होता है ना, मोमिन मैं आपको बता दूं, मोमिन होता है बहादुर जमघटे में, और जमघटे में भी जब मोमिन बहादुर होता है तो वो इसलिए कह रहा होता है कि उसको लगता है, उसको डफर को ये समझाया जाता है, उसको ये लग रहा होता है कि शायद वो बच जाएगा, उसको सारे हीरो बना देंगे। ऑनेस्टली स्पीकिंग ब्लास्फेमी का भी जो केस है ना, वो पूरी दुनिया में वैसा नहीं है जैसा पाकिस्तान में है। मुसलमान जो बाकी के भी है ना, वो ब्लास्फेमी को उस तरह नहीं देखते जिस तरह पाकिस्तान में देखते हैं। तो पाकिस्तान में ये उन्होंने एक स्वाब बना दिया हुआ है, वो वाकई वो अभी इन्होंने एक दो लोगों को सजाएं भी दी हैं प्रियंथा के ऊपर, मिशाल के ऊपर, तो फिर भी वो समझ वो आगे चल के मार रहे होते हैं, बाद में जब छितर पोला होता है तब उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है। इंजीनियर साहब भी कहते हैं कि जितनों ने इनके ऊपर हमला किया बाद में सारे मुकर जाते हैं। इवन के उसने जिसने उसको मारा था बेचारे सलमान तासीर को, क्या नाम था उसका, उस बांदर का, बड़ी कोजी
मुम मुमताज़ कादरी
मुमताज
शक्ल है उसकी।
और मुफ्ती हनीफ कुरैशी दौड़ गया था अपने अ, बयान।
कादरी।
वो वो उसने भी माफी मांग ली थी, पार्डन की रिक्वेस्ट मांग ली थी, माफ कर दो। तो अड्डे तो तो ये इनको सारों को जान से प्यार होता है, ड्रामे करते हैं रसूल की खातिर जान भी कुर्बान, मेरी नहीं तेरी। तो ये तो ये इधर नहीं, इधर नहीं करते ये, ये ऐसी ड्रामेबाजी है।
तेरी।
हाँ पाकिस्तान में जाना हमाकत होगी, लेकिन इतनी कोई इनकी लुट नहीं पड़ी हुई।
कभी खुद नहीं करता ना इसके वो स्टोइक भाई पिछली शायद स्ट्रीम में कह रहे थे कि ना इनके कभी बेटे करेंगे, ना इनके रिश्तेदार, ना मौलवी खुद। हमेशा यही दुआ कोई गाजी पैदा हो जाए। और बेगैरत इंसान, तुम्हारा बेटा क्यों नहीं पैदा, तुम्हारा बेटा कि, किस अ, काम में लगा हुआ है, उसको क- क्या उसके पास नहीं है अपना वो हिम्मत के वो जाए करे कोई गाजी पैदा हो जाए, बेशरम लोग।
हम्म। चले बहुत शुक्रिया भाई, thank you.
हाँ और अरब मुल्कों में भी ये और सर जी बस ये एक लास्ट चीज कि आप अपने इस नजरिए पे कायम रहेंगे बंदा वीक ही होता है इंसान उसके हालात ऐसे हो जाए बीमार हो जाए कैंसर हो जाए अल्लाह ना करे तो आप अपनी इसी
तारिक अभी तारिक फतेह नहीं, अभी तारिक फतेह नहीं देखा गया ना शेर का बच्चा, उसने कोई नहीं कहा कि अल्लाह अकबर कलमा कुलमा, एटलीस्ट हमें तो नहीं पता चला इस बात का।
आसिफ भाई मैं आखिरी बात करूंगा आपसे, वो मैं मुझे भी निकलना, मेरी भी क्लास है कि देखिए मेरा ना एक नियर डेथ एक्सीडेंट हुआ था स्कर्दू के पास, मतलब लिटरली वो बस जो थी ना वो टायर वो अ, सड़क से बाहर आ चुका था, सब मेरे इर्द गिर्द लोगों ने कलमे पढ़ लिए थे, मैंने तो नहीं पढ़ा था। मे- मेरे लिए मतलब एक चीज आपको पता है, Tom and Jerry for example real नहीं है, तो मौत से पहले भी आपको रियल नहीं लगनी।
बड़े नहीं वो ए, एक तो चले वो तो एक सडन एक्सपीरियंस है ना, क्योंकि मुझे भी जब वो जहाज की जब टर्बुलेंस होती है ना, बड़ी दफा मुझे जहाज में बड़ा डर लगता है कि वो हुनते गए जी, तो लेकिन कभी भी मेरे जहन में दुआ नहीं आई, प्रेयर नहीं आई कि या अल्लाह छाड़ दे बचा दे, कभी भी नहीं हुआ, एक सेकंड के लिए भी नहीं आई। बस ये जरूर हुन गए हुए हुन नहीं बचदे।
मतलब अगर कभी होगा ना तो वो इस्लाम वाला खुदा नहीं होगा, मेरा तो ये इस्लाम वाला खुदा नहीं हो सकता।
हाँ।
नहीं तो एक सस्पेंस वाली
नहीं, नहीं मेरे जहन में कोई भी खुदा नहीं आता ना।
तो आपके लिए एक सस्पेंस वाली फीलिंग ही रहती है चलो देखते हैं आगे होता क्या है
नहीं आगे
नहीं नहीं ये भी नहीं होता,
लाइफ आफ्टर डेथ।
कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं।
ये भी नहीं होता, ये भी नहीं होता जहन में, ऑनेस्टली स्पीकिंग। यही है कि आंखें बंद, खत्म, खलास, गेम फिनिश। ये ये यही, क्योंकि ये जहन में बैठ गया हुआ। वो अगर आपने कहना ना कि इसका भी ईमान है तो इस चीज पे ईमान बन गया हुआ, हालांकि ऐसी अप्रोच होनी नहीं चाहिए, maybe should be a bit more open, लेकिन अगर होगी तो फिर देखी जाएगी फिर क्या होगा, लेकिन है कुछ नहीं।
जैसे यार वो निएंडरथाल्स हैं, निएंडरथाल्स वाइप आउट हो गए हैं दुनिया से, वो समझते होंगे हम पता नहीं कितने इंपॉर्टेंट हैं, खत्म हो गया, पता ही कोई नहीं है। अब मैं जानवरों की मिसाल नहीं दे रहा, मैंने थोड़ा सा अपने ही टाइप की वाइप वाइप आउट हो
आपने क्लोसेस्ट ह्यूमंस ही थे, वो भी, वो भी ह्यूमंस ही थे, होमो सेपियंस ही थे। चले बहुत शुक्रिया आने का मोहम्मद आसिफ साहब,
हाँ।
चलें ओके।
thank you. अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, Patron बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।